हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं Haldyn Glass लिमिटेड से रिलेटेड। क्या इस पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड हमने क्या पहले बातें करी है? तो एक बार सबसे पहले हम ये देख लेते हैं। तो मैं यहाँ पर जाऊँगा, थोड़ा सा सर्च कर लेता हूँ अपने यहाँ पर सर्च बार में, तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा कि Haldyn, Haldyn Glass से रिलेटेड हमने यहाँ पर बातें करी है। ये देखिए, एक सौ बीस रुपये का शेयर, दो सौ साठ रुपये के यहाँ पर टारगेट दिए गए थे और चार महीने पहले ही ये वीडियो बनाई गई थी। और चार महीने पहले आप देखोगे, ठीक है ना, तो लगभग एक सौ बीस पे तो मैंने यहाँ पर आपको वीडियो बना के दी है, बट हमने पहले भी यहाँ पर लगभग बातें करी है इससे रिलेटेड, ठीक है। तो यहाँ पर दिख रहा है, तो एक सौ बीस की बात करें तो यहाँ पर आप देखिए लगभग पचास परसेंट के रिटर्न आपके फिर भी बनते हुए नजर आ चुके हैं। ओके, चार महीने में पचास परसेंट के रिटर्न काफी अच्छे होते हैं। तो आगे का क्या है, आगे किस तरीके से कंपनी परफॉर्म कर सकती है, क्या यहाँ पर दिखाई देता है, उससे रिलेटेड बातें करेंगे, जानेंगे पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड, बिजनेस मॉडल से रिलेटेड। बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, I am small cap investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, चीज़ों को सीखने पे ध्यान दें। और सीखने का तरीका क्या है, सीखने का तरीका है कि वीडियोस जाके देखिए। जितना वीडियोस देखेंगे आपको चीज़ें समझ में आएगी किस तरीके से यहाँ पर चीज़ों को देखी जा रहा है, है ना। और उसके बेसिस पे समझ में आएगा कि क्यों हम वीडियो बनाते हैं और वीडियो बनाने के बाद शेयर में एक तूफानी रैली होती हुई नजर आती है, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि हम यहाँ पर इनसाइडर ट्रेडिंग कर रहे हैं या फिर हम कुछ आ, हम पहले ही लेके बैठ रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है ना। मोस्टली जो वीडियो मैं बताता हूँ या तो बता ही देता हूँ कि मेरी एलोकेशन है, अदरवाइज मैं बता देता हूँ कि यहाँ पर हमने शेयर को नहीं ले रखा, ठीक है ना। मैं पहले ही यहाँ पर क्लियर करके चलता हूँ। तो Haldyn Glass की बात करूँ तो ये शेयर मेरे पास नहीं है, इस चीज़ को याद रखिएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे, अगर सीखना चाहते हैं तो सीखने का तरीका वीडियोस है ही। इसके अलावा double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। बेसिक्स टू एडवांस, हम यहाँ पर टेक्निकल रिसर्च फंडामेंटल कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है, क्यों क्या कैसे के जवाब ढूंढना अगर आपको जरूरी है, है ना, STOCK MARKET में, वो ही जवाब आपके सवालों के जवाब यहाँ पर मिलेंगे। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की hand holding, strategy use in stock market, online note सब कुछ दिया जाएगा। कोर्स किया तो यहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आती हुई नजर आएंगी, ठीक है। और लगभग आपका एक एक पैसे का यहाँ पर जो वैल्यू है ना, वो यहाँ पर इस कोर्स में दिखाई देगी। तो इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करके साथ में काम करना है, कोर्स नहीं करना बट काम करना है, है ना। अच्छे रिटर्न यहाँ पर बनाने हैं, सही अच्छे खासे का मतलब अच्छे खासे कमिटमेंट नहीं की जा सकती, बट आप यहाँ पर मैं आपको अपनी स्टडी के बेसिस पे यहाँ पर बता दूंगा, आप बाकी देख सकते हैं। हम N I S M certified research analyst भी है, जल्दी हम यहाँ पर अप्लाई भी करने वाले हैं लाइसेंस के लिए, तो हम यहाँ पर सही से बातें भी कर पाएंगे। बाकी यहाँ पर देखिए बारह दिन बाद ही वीडियो आ रही है, जस्ट because हम यहाँ पर बिजी थे। अब बात करते हैं यहाँ पर शेयर से रिलेटेड, तो लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा।
Haldyn Glass की बात करें तो यहाँ पर देखिए लगभग 50 holds 53.53% in HDL, is engaged in the business of manufacturing exclusive glass quality of glass container and bottles for the food, beverages and the, uh, and spirit, uh, spirit industries। तो यहाँ पर हम देखें तो कंपनी क्या कर रही है, ग्लासेस बना रही है। किस तरीके के ग्लासेस, जहाँ आपके, uh, जो यहाँ पर स्पिरिट इंडस्ट्री मतलब लिकर इंडस्ट्रीज में काम आती है, एज वेल एज आप बहुत सारे यहाँ पर, uh, आज की डेट में आप देखते हैं कि बॉटलों में यहाँ पर, uh, दूध भी आता हुआ दिखाई देता है, ठीक है, बेवरेजेस भी आती है, कोल्ड ड्रिंक भी आती है, वो सारी की सारी जो इंडस्ट्री है, है ना, उसे ये कंपनी कैटर करती हुई नजर आती है। अमूल वगैरह भी इनके यहाँ पर अच्छे खासे क्लाइंट है। यहाँ पर आप देखिए हर तरीके की बॉटल्स, है ना, मेडिसिन में जो यूज़ होती है, अल्कोहल में जो यूज़ होती है। क्लाइंट की बात करें तो यहाँ पर आप देखिए अमूल भी है, है ना, UNITED SPIRIT भी है। और ये यहाँ पर, अ, जाके एक बार देख लीजिएगा तो आपको पता चलेगा कि बड़ी-बड़ी कन-, अ, यहाँ पर कंपनीज इनके क्या है, इनके वो, अ, यहाँ पर कस्टमर हैं और कंपनी, अ, अच्छा खासा काम कर ही रही है। बात करें और कंपनी की तो यहाँ पर 890 करोड़ रुपए की कंपनी है, माइक्रो कैप कंपनी है, स्मॉल कैप से भी छोटी है। जब माइक्रो कैप की बात करूँ ना तो इस चीज़ को याद रखिएगा, जब शेयर भाग रहा है तो अच्छे रिटर्न दे रहा है, नो डाउट, बट जब शेयर गिरना शुरू करेगा ना तो 40 50 60% तक गिर सकता है, ठीक है ना। तो उसके लिए आपको हमेशा प्रिपेयर रहना है, इसलिए टाइ-, सही टाइम पे एंट्री और सही टाइम पे एग्जिट, ये दो चीज़ों को ध्यान में रखिएगा। कर पाओगे तो पैसा बना पाओगे, अदरवाइज फिर वही शेयर अगर, अ, 50% नीचे आया ना तो आपको ऊपर जाने के लिए 100% के रिटर्न चाहिए, इस चीज को याद रखिएगा। पी की बात करें 36, इंडस्ट्री का पी 36 ना महँगा है ना सस्ता है, और पी के बेस पे कभी काम भी नहीं करना। आर ओ सी आर ओ ई ठीक ठाक नजर आता है, कोई प्लेजिंग नहीं है। फेस वैल्यू एक की है, 180 का शेयर यहाँ पर हाई लगाया है, 166 पे चल रहा है, ठीक है। और यहाँ पर हम बात करें मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की तो मैक्सिमम चार्ट पैटर्न काफी अच्छा नजर आता है। यहाँ पर आप देखें बीच में गिरावट होती रहती है, ठीक है, कंसोलिडेशन होता रहता है, बट जब शेयर भाग रहा है तो अच्छा खासा ही रिटर्न देता हुआ नजर आ रहा है। और देखते हैं यहाँ पर कुछ और चीजें तो आपको समझ में आएगा कंपनी के जो नंबर्स हैं। कंपनी लगातार अच्छा खासा काम करती हुई नजर आ रही है, ठीक है। और यहाँ पर 54 करोड़ से लेके कंपनी लगभग 95 करोड़ रुपीस की इस बार की सेल्स दिखाई है इसने। अच्छी खासी क्वार्टरली बेस पे और ईयरली बेस पे जंप आती हुई दिखाई दे रही है। कंपनी का जो मार्जिन है वो भी बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, एज वेल एज कंपनी के जो प्रॉफिट है वो भी अच्छे खासे बढ़ते हुए नजर आते हुए दिखाई दे रहा है। कंपनी का प्रॉफिट, ई, सॉरी, ईपीएस और यहाँ पर जो मार्जिन है अच्छा खासा यहाँ पर दिखाता, दिखता हुआ नजर आ रहा है। ईयरली बेसिस पे कंपनी का परफॉर्मेंस देखोगे वो भी यहाँ पर ठीक ठाक नजर आता है। ऐसा कुछ हाई फाई नहीं है, ठीक है, बट इतना बेकार भी नजर नहीं आता, ठीक ठाक नजर आता है, इसलिए मैं यहाँ पर ठीक ठाक वर्ड यूज कर रहा हूँ। रिजर्व्स की बात करें तो कंपनी के पास रिजर्व्स भी है। बोरोइंग की बात करें तो बोरोइंग भी 97% के आसपास की बोरोइंग भी है, ठीक है। और यहाँ पर हम बात करें इन्वेस्टमेंट 41 करोड़, कैश भी पड़ा हुआ है कंपनी का छोटा मोटा, ठीक है ना। तो छोटी कंपनी है, ज़्यादा बड़ी कंपनी नहीं है, इस चीज़ को याद रखना है। प्रमोटर्स की बात करें 58% के शेयर प्रमोटर्स ने लेके रख रखे हैं। आ, अभी आप देखोगे तो डी आई ने 1.1% की हिस्सेदारी इस पर्टिकुलर क्वार्टर में डालमस परफॉर्मेंस फोकस्ड फंड ने यहाँ पर इन्वेस्ट करते हुए नजर आए हैं। और पब्लिक की बात करें तो यहाँ पर 40% की हिस्सेदारी है, ठीक है, जो कि घटती हुई नजर आ रही है, अच्छी बात है। और इनमें से कुछ एच एन आईज है उन वो निकलते हुए भी नजर आ रहे हैं। ये सब चीजें पे आपको क्या करना है, गौर फरमाते हुए नजर आना है। एज वेल एज यहाँ पर देखें तो जो इनके डेजिग्नेटेड पर्सन है, मतलब जो प्रमोटर्स के करीबी होंगे, ठीक है ना, वो यहाँ पर शेयर को 147 के भाव पे खरीद रहे थे, ठीक है ना। मार्च में भी यहाँ पर प्रमोटर्स ने यहाँ पर खरीदारी करी है, तो प्रमोटर्स लगातार खरीदते हुए नजर आ रहे हैं। और जब लगातार कोई ना कोई खरीदता है तो आपको यहाँ पर पता ही है कि अच्छी तेजी होती हुई नजर आती हुई दिखाई दे सकती है, मतलब पॉजिटिविटी की तरफ यहाँ पर इशारा करती है, ठीक है ना। तेजी होती है या नहीं होती वो एक अलग मैटर है। तो फंडामेंटल्स की बात करें, फंडामेंटल्स अच्छे नजर आते हैं। इस बार के रिजल्ट कंपनी के काफी ताबड़तोड़ भी आए हैं, अच्छे खासे यहाँ पर कंपनी के नंबर आते हुए दिखाई दे रहे हैं। कंपनी का बिजनेस मॉडल अच्छा है, अच्छे अच्छे बड़े बड़े क्लाइंट है, जो कि हमने यहाँ पर बात भी कर लिया कि यहाँ पर अमूल जैसे बड़े बड़े client, Amul Parle Agro as well as Vadilal, United Spirit, ये इतने बड़े बड़े क्लाइंट इनके नजर आते हैं। अब बात करते हैं कंपनी के टेक्निकल से रिलेटेड कि टेक्निकल क्या कह रहे हैं, क्या शेयर को अभी लेना सही रहेगा, क्या बेचना सही रहेगा। तो सबसे पहले बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीजों को समझने पे ध्यान देना है, बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन ऑन करिएगा ताकि इस तरीके के वीडियो मिलते रहे। जाके वीडियोस देख के सीखिए, यहाँ पर इन नंबरों पे कांटेक्ट करके हमारा कोर्स करके सीख सकते हैं और साथ में हमारे साथ काम भी कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, Haldyn Glass की हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं शेयर ने लगातार एक ऊपर की तरफ तेजी करती हुई नजर आई है और जब हमने बताया था उसके बाद से शेयर लगभग 50% भाग भी चुका है। एक अच्छे खासे डिसेंट रिटर्न यहाँ पर ऑलरेडी मिल भी चुके हैं। बट क्या ये इनफ है, क्या यहाँ पर शेयर खत्म हो चुकी है रैली, क्या यहाँ पर लेना चाहिए एंट्री, नहीं लेना चाहिए, वो मैं आपके ऊपर छोड़ूंगा, बट मैं अपने लेवल जरूर देता हुआ नजर आऊंगा। तो अपने लेवल अगर मैं आपको दूं तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो ये शेयर है, ठीक है ना, आप कोशिश ट्राई कर सकते हैं एक पर यहीं पर ही एक पर्टिकुलर एक छोटा सा स्टॉप लॉस मैं कहूँगा एक सौ पचास रुपए के आसपास का एक स्टॉप लॉस लगा के चले, ठीक है। एक सौ पचास रुपए का स्टॉप लॉस का मतलब पंद्रह रुपए का कम से कम आपको रिस्क लेना है, जो कि लगभग दस परसेंट के आसपास होगा। और जैसे ही ये शेयर 179 के ऊपर निकलेगा ना, 180 के ऊपर निकलता हुआ नजर आएगा, तो इस शेयर में एक तेजी होती हुई नजर आ सकती है, जो इस शेयर को कहां पर लेके जा सकती है, जो इस शेयर को 260 रुपीस की तरफ लेके जाती हुई नजर आ सकती है, ठीक है ना। तो 262 का लेवल कैसे निकाला, ठीक है ना, तो यहाँ पर ये फिबोनाची टेक्निक्स होती है, उसके बेसिस पे हम यहाँ पर बातें करते हैं। तो आप यहाँ पर देखोगे तो जैसे यहाँ पर निकलेगा तो सबसे पहले 181, उसके बाद 216, उसके बाद 268, इसके बाद 320 और तीन सौ तिरपन रुपये तक का ये शेयर यहाँ पर इतना भागता हुआ नजर आ सकता है। बट स्टिल याद रखिएगा मेरे पास शेयर नहीं है, बट हाँ मुझे एक्टिविटी नजर आएगी, मुझे दिखाई देगा तो मैं इसमें ऑन बोर्ड हो सकता हूँ, ठीक है ना। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन बिल्कुल नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, ना तो मेरे कहने पर लेना है ना किसी और के कहने पर लेना है, बट सीखने पर जरूर ध्यान देना है, क्योंकि सीखेंगे तो पैसा बनता हुआ नजर आएगा। तो लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, नंबरों को नोट कर लीजिए, कोर्स साथ में काम करिए और बाकी सीखिए। Thank you so much, God bless.